वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पेश किया 2024-25 का अंतरिम बजट, मेन फोकस तारांकन। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण वित्त वर्ष 2024-25 के लिए अंतरिम बजट गुरुवार को पेश किया। इसकी मुख्य बातें निम्नलिखित हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण वित्त वर्ष 2024-25 के लिए अंतरिम बजट गुरुवार को पेश किया। इसकी मुख्य बातें निम्नलिखित हैं। बुनियादी ढांचा के विकास के लिए पूंजीगत व्यय ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत बढ़ाकर ग्यारह दशमलव एक एक लाख करोड़ रुपये किया गया। ये सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का तीन दशमलव चार प्रतिशत होगा। प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष करों की मौजूदा दरों को बरकरार रखा गया। पिछले दस साल के दौरान प्रत्यक्ष कर संग्रह तिगुना, रिटर्न दाखिल करने वालों की संख्या दो दशमलव चार गुना बढ़ी। ये भी पढ़ें। CJI D Y Chandrachud said governors should take action before the matter comes to the Supreme Court. एक अल्पसंख्यक संस्था भी होती है राष्ट्रीय महत्व की, अमू को लेकर सीजेआई ने बीजेपी की विपक्ष मिटाओ सेल है सीबीआई और इट, राहुल गांधी ने हेमंत के अरेस्ट पर। केंद्र सरकार के अंतरिम बजट ने आम जनता की उम्मीदों पर फेरा पानी, आपने। वित्त वर्ष 2009-10 तक की अवधि से जुड़ी पच्चीस हजार रुपये तक की बकाया प्रत्यक्ष कर मांग को वापस लिया जाएगा। वित्त वर्ष 2010-11 से 2014-15 तक की दस हजार रुपये तक की बकाया प्रत्यक्ष कर मांग को वापस लिया जाएगा। सरकारी संपत्ति कोष अथवा पेंशन कोष पेंशन फंड द्वारा किए गए निवेश स्टार्टअप के लिए कर लाभ 31 मार्च 2025 तक बढ़ाया गया। आईएफएससी इकाइयों की कुछ आय इनकम पर कर रियायत को एक साल बढ़ाकर 31 मार्च 2024 से 31 मार्च 2025 किया गया। खुदरा व्यवसायों के अनुमानित कराधान के लिए कारोबार सीमा को दो करोड़ से बढ़ाकर तीन करोड़ रुपये किया गया। पेशेवरों के लिए अनुमानित कराधान सीमा को 50 लाख रुपये से बढ़ाकर 75 लाख रुपये किया गया। वर्तमान घरेलू कंपनियों के लिए कॉर्पोरेट आयकर दर 30 प्रतिशत से घटाकर 22 प्रतिशत की गई। विनिर्माण क्षेत्र की नई कंपनियों के लिए कॉर्पोरेट आयकर कर दर 15 प्रतिशत की गई। वित्त वर्ष 2024-25 में उधारी के अलावा कुल प्राप्तियां तथा कुल व्यय क्रमशः तीस दशमलव आठ शून्य लाख करोड़ रुपये और सैंतालीस दशमलव छह छह लाख करोड़ रुपये रहने का अनुमान। कर प्राप्तियां छब्बीस दशमलव शून्य दो लाख करोड़ रुपये रहने की संभावना।
वित्त वर्ष 2024-25 में राजकोषीय घाटा जीडीपी का पाँच दशमलव एक प्रतिशत रहने का अनुमान। वित्त वर्ष 2024-25 के दौरान दिनांकित प्रतिभूतियों के ज़रिए सकल तथा शुद्ध बाज़ार उधारी क्रमशः चौदह दशमलव एक तीन लाख करोड़ रुपये और ग्यारह दशमलव सात पाँच लाख करोड़ रुपये रहने का अनुमान। पचास वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण के साथ एक लाख करोड़ रुपये का कोष स्थापित किया जाएगा। कोष से दीर्घकालिक वित्त पोषण लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग या पुनर्वित्त पोषण कम या शून्य ब्याज ज़ीरो इंटरेस्ट दरों पर उपलब्ध कराए जाएँगे। पीएम आवास योजना ग्रामीण के तहत अगले पाँच वर्षों में दो करोड़ अतिरिक्त मकानों का लक्ष्य लिया जाएगा। छत पर सौर प्रणाली लगाने से एक करोड़ परिवार हर महीने 300 यूनिट तक निशुल्क बिजली प्राप्त करेंगे। आयुष्मान भारत योजना के तहत स्वास्थ्य सेवा सुरक्षा में सभी आशा कार्यकर्ताओं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को भी शामिल किया जाएगा। पीएम गतिशक्ति के तहत तीन प्रमुख आर्थिक रेल गलियारा कार्यक्रमों की पहचान की गई है। चालीस हज़ार सामान्य रेल डिब्बों को वंदे भारत मानकों के अनुरूप बदला जाएगा। वर्ष 2030 तक 100 मीट्रिक टन की कोयला गैसीकरण और तरलीकरण क्षमता स्थापित की जाएगी। राज्य सरकारों द्वारा विभिन्न पड़ावों से जुड़े सुधार के लिए 50 वर्ष के ब्याज मुक्त ऋण के रूप में पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपये के प्रावधान का प्रस्ताव। राज्यों के पूंजीगत व्यय के लिए 50 वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण योजना कुल एक दशमलव तीन लाख करोड़ रुपये के परिव्यय के साथ इस वर्ष भी जारी रखी जाएगी।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।